कच्चतुर नार करके सिंगार मेरे मन के द्वार ये अभूसत जात हम मरत चात कच्चतुर नार करके सिंगार बरता कज़गरी दिता दरततब इनसे मिलिए ये है मशूर गायक विभूती नारायन जानि किशोर कुमार और ये है इनकी महतरमा चंदा रानी यानि साइरावानू और ये है महमूत सहब यानि मुद्दु स्वामी तो आज इस कच्चरी में होगा मुकाबला दो मशूर गायकों के बीच विभूती नारायन वर्सेज मुद्दु स्वामी और उनके निशाने पर है चंदा रानी ये बहुती महान गायक बने हैं और ऐसा महान गायक है कि जो आप देखेंगे जब एपिसोड तो पता चलेगा कि क्या बने और कैसे बने और बहुत पान खाता है अब तक पान खा रहा है वो गायक किशोर कुमार का अंदाज अपनाने वाले विभूती नारैन ने आज ठाना है कि वो अपनी गायकी से सबी को घायल कर देंगे पड़ोसं स्टाइल में ये अपनी गायकी में कुछ इसकदर दूबे हैं कि ने किसी से भी कुछ भी कहना हो ये अपनी शेरो शायरी के जरिये ही कहते हैं और दूसरी तरफ है मुत्तुस्वामी जो चंडारानी यानि अपनी साहरा बानों पर लाइन मारने का कोई भी मौका नहीं छोड़ते जहां वकील से गायक बने विभूती नारान ने सबको अपनी गायकी से हैरान परिशान कर रखा है तो वहीं वो भी खुद कम परिशान नहीं थे अब देखिये ना कभी इनकी जूल्पे इनका पीछा नहीं छोड़ती तो कभी इनके चहरे का मस्सा ही सबके लिए हसी मजाग का सबब बन जाता खेर अदालत में सुरों की महफिल कुछ ऐसी लगी कि कभी विभूती नारान तो कभी मुत्तुस्वामी तो कभी चंदारानी सब के सब एक दूसरे के सुर में सुर मिलाने लगे और ये सभी एक दूसरे के सुरों में कुछ इसकदर डूब जाती की विचारे जज सहाब का सरचक्राने लगता इन सभी की शेरों शायरी और गाईकी से परिशान जज सहाब कभी जोर जोर से चिल्लाने लगते तो कभी इन सब के सुर सुनकर इनके सर के बाल खड़े हो जाते अदालत के इस गर्माते माहौल को देखकर यहां से निकलने में ही भलाई है अब देखना होगा कि सुरो की इस जंग में किसकी होती है जीट और किसे मिलती है हाट मुंबई से बंदना शुकला के साथ स्टा न्यूज रिपोर्ट